पार्लोमन्ट में रख्की, जब मैंने अदानी जी के बारे में प्रदान मंत्री से सवाल पूछे घÁनो, इविचारवन पार्लिमेंटल्ली मन्डसदागः, अदानी विचारवन नाओ इप्रस्णेन केलदेगः, पार्लिमेंटली पहले में माइक आफ करदिया गिया मैंने क्या पूछा प्रदान मंत्री जी आपका अधानी जी से क्या रिष्टा है मैंने पार्लेमंट में एक फोटो दिखाई जिसमें नरेंद्र मोदी अधानी जी के हवाई जहाज में रिलाक्स करते हुए दिखते हैं ऐसे बैठे हैं जैसे वो अपने घर में बैठे हैं मैंने पूछा क्या रिष्टा है फिर मैंने सवाल पूछा कि हिंदुस्तान के एरपोर्ट्स अधानी जी को दिये जा रहे हैं और एरपोर्ट्स देने से पहले सरकार नियम बदलती है नियम क्यों बदला किसने बदला देश दुस्ता कि इरपोर्ट्स जलाने के लिए एक्स्पिरियंश होना चाहिए अधानी जी का कोई एक्स्पिरियंश नहीं है आरपोर्ट्स जलाने में मुंबाई एर्पोर्ट उनके हवाले कर दिया गया जिसका एर्पोर्ट था उसपे CBI ED के कैसेज लगा दिये और उससे एर्पोर्ट उनके प्रणान मंत्री और उस्ट्रेलिया के नेता के साथ बैटे है उसी मेज पे अदानी जी बेटे हैं उसी मेज पे स्टेट बैंक अव इंडिया के चेर्मत के सीनियर नंबर बेटे हैं और उसी के एक दम बाद स्टेट बैंक अदानी जी को हजारों क्रोड रुपे का प्रैंक लोन देते ता है मैंने पुचा किसने करवाया स्री लंका में पॉट अथोरिटी का एक चेर्मन कहता है कि स्री लंका के राष्ट्रपती ने उससे बताया कि नरेंद्र बोधी ने कहा है कि अदानी जी की मदद करनी है प्रदान मंत्री बंगलादेश यादते है उसके एकदम बाद अदानी जी को कॉंट्राइक मिल जाता है प्रदान मंत्री इस्राइल जाते है अदानी जी को डिफेंस कॉंट्राइक मिल जाते हैं पॉट्ट मिल जाता है यह सवाल मैंने पूछे मैंने पार्लिमेंट में पूचा अदानी जी की शेल कंपनी है अदानी जी जाते है अदानी और नकली कंपनी गड़ोई दे बेनामी यह किसकी है इसमें बीस हजार क्रोन रुपे किसका है यह सवाल मैंने पूचा यह बेनामी कंपनी नकली कंपनी ने लिर्टकंता यह पत्ता सावर कोटी रुपाई यार दोंतना प्रश्टे माड़ी देने उसके बाद पहली बार इतिहास में सरकार ने पार्लमेंट को नहीं चलने दिया अदानांतरा इडी इतियास डली मदलने बारिगे सरकार अगलो पार्लमेंट नर्सली के बिड़ लिला आम तोर से opposition पार्लमंट को रोकती है। पहली बार इतियास में BJP की सरकार ने उनके मंत्रियों ने पार्लमंट को रोका। अधि नंत्रा बारत्य जंता अपाट्य केद्र मंत्रिगणु नन्न रावल गांदे और मेले सुल्डू अपो प्रचार गल्रमाणलिके प्रहत्ता माड़तरू। कानुन में नियम है, sorry, पार्लमंट में नियम है, अगर कोई बी मेंबर, दूसरे मेंबर के बारे में बोलता है, तो उस मेंबर को पार्लमंट पे बोलने का मौका दिया जाना चाहिए। यूः कानून है पार्लमंट का। पार्लिमेंटली आप पार्लिमेंट नटस्ता कंता नियमाद अनुसारा यारादरू उपा सदसने इसर तकदरे आप सदसने आउकास माट कोड़ बेकागिर तकदर मातार लिखे मैंने स्पीकर को दो चिटियां लिखी का कि देखिए यह मेरा ह waktu है मेरे उपर हरोप रखा गया है मुझे कहना है मुझे जवाद देना है ना नो लोग सा बास पीकर गये येरड़ पत्र होना बड़ दे नगे नना हक की दे ना नो उसके बास कोड़ लिखे अऊंपार लिका हम कशा कोड़ी हैं घ्ली जवादि तेड का तो दीजिए अधर नंत्रा नानु स्पीकर और कचे निगोगी नान अर्ली विनंति मार दे नहीं यह मातार लाउकाश मार कोड़ी अधिका जवाब कोड़ी अंथेड़ी मुस्कुरा के कहते हैं मैं कुछ नहीं कर सकता मुगल लगकोंडू स्पीकर साइबरू नान एनु मा कागो दिल लांता हो आई ए मेरे साथ चाहे पीजिये मैं आपको समझा दूगा कि नाओ नंजदे की कुड़ी अधना विचार दली नान बगेर इस्तिनियन थेड़ी मैंने उनसे का स्पीकर सार आप तो स्पीकर हैं आप पार्लेमंट के स्पीकर हैं जो भी आप करना चाहते तो पार्लेमंट में आप कर सकते हो आप अपना काम क्यों नहीं कर रहे हो ताओ लोग सबैया स्पीकर ताओ ये बेकादरू पार्लेमंटल लड़स बहुदू तम अधिकार होना चला इस बेकू आज रहे ताओ माड़ता इल्ला मुश्कुरा के मेरी ओर देखते हैं उसके बाद वहां नहीं रुके वो नहीं चाहते हैं कि मैं पार्लेमंट में अधानी जी की बात रखूँ वो डरते हैं अलगे अधानी विचार वन्ना पार्लेमंटल मातार बार्दों थेली या कंदर अधानी विचार तेक दर और बाव बीलता इदा रहे उसके बाद मुझे पार्लेमंट से डिस्क्वालिफाई कर दिया अधाद नंतरा ननन लोग सबा सदस्यत दिन्दा ननन बरकास मारता रहा हनर रहा कि मारतार तक करता दूना उनोडिदे वे यह सोचते हैं कि पार्लेमंट से मुझे हटा कर धमका कर डरा देंगे यूरू बारती जंता पार्टिय और योचने मार बोद ननन पार्लेमंट इंदे हनर रामारी ननन के बादी सब रहता मारद रहे ननन अधर बक्तिनियन थेड़ी मैं नी डरता इंसे मैं फिर से मैं फिर से दोराता हूँ प्रदान मंत्री जी आपका अधानी जी के साथ क्या रिष्टा है और ये बीस हजार करोर रुपए जो शेल कंपनीज में हैं वो किसके हैं ये जो बेनामी पैसा है वो किसका है और कहां से आया है अधानी आवरा नकली कंपनी करें लिट्टा कलता इपत्त सावर कोटी ये बंतों तो नानीगलू प्रश्टे माठते नी मुंदेनू प्रश्टे माठते ने और जब तक इसका जवान नहीं मिलेगा तब तक मैं नहीं रुकने वाला हूँ अधानी जी एक चिन है करप्शन के एक चिन है 21 सदी में एक व्यक्ति हिंदुस्तान का पूरा का पूरा इंफ्रस्ट्रक्चर एरपोर्ट, पोर्ट, सरग, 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 उठा ले जाता है हजारो क्रोर रुपे धन जादू से उनकी कंपनी में आ जाता है सबसे जरूरी इंफ्रस्ट्रक्चर, डिफेंस इंफ्रस्ट्रक्चर की कंपनी में चाइना का एक डाइरेक्टर बैठा है अधानी जी की शेल कंपनी में चाइना का डाइरेक्टर है, बात समझेए अधानी जी डिफेंस में काम करते हैं कोई इंवस्टेकेशन नहीं हो रागी भाईया, आपकी कंपनी में चाइना का डाइरेक्टर कैसे बेठा हुआ है किसने बठाया इसको क्यों बठाया अदानिया और एक कंपनी गड़ली चैना दर डिरेक्टिर तक करता दिना या कल कुर्श कोड़ी दिरा या डिरेक्टर माड़ी दिरां तेली आरुसा उत्रा कुड़ता इला और फिर ध्यान बाताने की कौशिश करते हैं मत्ते निम्मा मनसन नाद रुष्टिया ना बेरेक्टिर तत्त त्रेत कोड़ी लिके प्रयात्ता माड़ुसता इधारें